आज हम बनाएंगे साबूदाने का बहुत ही tasty करारा चटपटा नाश्ता। इसको एक बार खा लोगे तो पूरे दिन आपको भूख नहीं लगेगी और पूरे नौ दिन तक आप एक बार बनाकर इसको स्टोर कर सकते हैं और जब भी मन हो गर्मा गर्म आप इसे खा सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए साबूदाना। तो यहाँ मैंने साबूदाना लिया है एक कप यानी कि 200 ग्राम और इसको मैंने ना धीमी आंच पे छः से सात मिनट के लिए भून लिया है और इतना भूनना है कि हम इस तरह से तोड़ें तो ये जो है ना अच्छे से टूट जाए। और अब इस साबूदाने को हम डालेंगे मिक्सर जार में और उससे पहले हम यहाँ थोड़ा सा साबूदाना बचा लेंगे, यानी कि दो चम्मच के समथिंग हमें साबूदाना बचा लेना है और इसको अब हमें पीस लेना है। तो बीच बीच में रोकते हुए चलाएंगे और इसका एकदम पतला सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। इस पाउडर से आप चीले, पराठे, पूड़ी भी बना सकते हैं। यहाँ हम लेंगे एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल, आप थाली भी ले सकते हैं। और यहाँ हम लेंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ आलू को इस तरह से हमें किस लेना है। आप चाहें तो इसको बिल्कुल ही अच्छे से मैश भी कर सकते हैं। इस, इसमें ना जब हम किसते हैं तो बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रहती है। तो यहाँ अभी मैं फ़िलहाल में दो आलू का यूज़ कर रही हूँ, आगे हमें और आलू की आवश्यकता लगेगी तो हम ले लेंगे। एक चम्मच सौंफ और जीरा दोनों को मिलाकर लिया है। एक हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया है। यहाँ हम डालेंगे थोड़ा सा अमचूर पाउडर और सूखी धनिया की पत्तियाँ। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक और बचा हुआ साबूदाना। और अब इसमें डाल देंगे साबूदाने का पाउडर। मतलब हमें यहाँ पर वही मसाले यूज़ करना है जो हम व्रत में खाते हैं। आप इनमें से जो भी व्रत में नहीं खाते उनको स्किप कर सकते हैं। यहाँ दो चम्मच हम मूंगफली दाने का पाउडर ले रहे हैं। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो आप ना जब हम साबूदाना पीसते हैं ना तो उसमें थोड़े से मूंगफली के दाने डाल सकते हैं, तो आपको अलग से मूंगफली दाने का पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं रहेगी। और बस इसको हमें बढ़िया से हाथों की हेल्प से अच्छे से वाइंड करना है। और अब हमें यहाँ आलू की रिक्वायर लगेगी बीच बीच में, तो हम यहाँ डालते जाएंगे। एक साथ आप पूरे आलू नहीं डालें। और अब एक आलू हम और इस किस लेते हैं तो टोटल तीन आलू हो गए। आलू आप कितने भी ले सकते हैं, क्वांटिटी बिल्कुल भी मेजर नहीं करनी यहाँ पर। मतलब हमें बस जस्ट साबूदाने को वाइंड करना है, मतलब पाउडर को सभी मसालों के साथ आलू और इनका एक डो लगा के तैयार करना है। सख्त डो लगाना है, सॉफ्ट बिल्कुल नहीं लगाना है, कुछ इस तरह से। और इसमें आपको दही या फिर नींबू के जूस का इस्तेमाल नहीं करना है। और यहाँ एक प्लेट लेंगे, इसमें तीन चार बूंद हमने ऑयल डाला है, बिल्कुल ज़रा सा ऑयल डालना है। और हाँ, आप इसको ना बिना ऑयल के भी मतलब अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें अच्छे से ऑयल की एक कोटिंग कर दी है और अब इसमें डाल देंगे ये डो, साबूदाने का डो, और अब इसको अच्छे से हम फैला देंगे। ये थोड़ा सा टाइट है तो आपको हाथों से अच्छे से प्रेस करते हुए, दबाते हुए इनको फैलाना है। ऊपर से इवनली अच्छे से स्प्रेड होना चाहिए। तो देखिए यहाँ हमने इसको अच्छे से फैला दिया है। हाथों से अच्छे से प्रेशर देना है, इसमें दरारें बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ इस तरह से एक कटोरी लेकर भी आप इसको बहुत अच्छे से सेट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ कटोरी ले ली है और इसको अच्छे से सेट कर लेना है। तो आप भी साबूदाने की पूड़ी, पकौड़ी, बड़े खा खा कर बोर हो गए हैं तो एक बार इसको ट्राई कर सकते हैं। नवरात्रि कल से ही स्टार्ट हो रही है तो आप इसको कल बना के रख सकते हैं और पूरे नौ दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। स्टोर कैसे करना है मैं आपको आगे बताऊंगी। तो देखिए अच्छे से हमने इसको सेट कर लिया है और अब एक नाइफ की हेल्प से हम इसमें कट लगा देंगे। तो आप इसके लंबे लंबे या मोटे पतले कैसे भी टुकड़े कर सकते हैं। तो यहाँ मैं छोटे छोटे से एक बाइट के बराबर एक जैसे बर्फ़ी का शेप होता है ना, वैसे स्क्वायर शेप में इसको मैं कट कर रही हूँ। आप अपने मनपसंद के शेप में भी इसको कट कर सकते हैं, ट्रायंगल, रेक्टेंगल जैसा भी चाहें आप कट कर सकते हैं। और बस इनको इस तरह से पहले ही हमें कट लगा लेना है और उसके बाद हम रख देंगे इसको फ्रिज में। तो हम पंद्रह मिनट और आधे घंटे के बीच तक इसको फ्रिज में रखेंगे, यानी कि आप बीस मिनट या इसको तीस मिनट पंद्रह मिनट फ्रिज में रख दीजिए, जैसा आपके पास टाइम हो। और अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम नहीं है तो आप इसको पाँच मिनट के लिए फ्रीज़र में भी रख सकते हैं। और देखिए अब मैं इसको निकालती हूँ तो ये देखिए कितनी आसानी से एकदम परफेक्ट निकल रहा है। आप देख सकते हैं लुकिंग वाइज कितना बढ़िया ये लग रहा है। तो इस तरह से हमें ये सब निकाल लेना है। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, कोई भी बना सकता है, फेल होने के कोई चांसेस ही नहीं है। तो इस तरह से आप एक बार बना कर के, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर डेफिनेटली ट्राई करें। अगर आप काम करते हैं ऑफिस वर्क है तो आप इसको बना करके इस तरह से डिब्बे में भर करके फ्रीज़ में रख दीजिए, अच्छे से ढक्कन बंद करके। और जब भी आपका मन करे तो आपको इसको पंद्रह मिनट पहले निकाल देना है फ्रिज से, उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से ढक्कन लगा के हमें इसको रख देना है। आप कितना सारा भी रख सकते हैं फैमिली मेम्बर्स के अकॉर्डिंग, या फिर आप कितने दिन के लिए इसको स्टोर कर सकते कर रहे हैं, या आप इसको छोटी मोटी भूख में भी खा सकते हैं। तो यहाँ हमने ऑयल गर्म करने पहले से ही रख दिया था। तो यहाँ मैं मूंगफली के ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आप जो भी ऑयल खाते हैं आपको वही ऑयल लेना है। और यहाँ एक छोटा सा टुकड़ा हम डाल के देखेंगे और जैसे ही इसमें अच्छे से बबल्स आने लग जाए उसके बाद हम इसको सेक लेंगे और निकाल देंगे। और अब हम हमारे स्नैक्स को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आँच जो है ना मीडियम रखनी है, ना बहुत ज़्यादा हाई रखनी है ना लो रखनी है। अगर आप हाई रखेंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे, अगर लो रखेंगे तो ये थोड़ा सा ऑयल सोक कर लेंगे। इस रेसिपी में ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगता है, यानी कि सोक नहीं करता है ऑयल बिल्कुल भी साबूदाना आलू। आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं और सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। आप जैसा भी पसंद करते हैं, कम ऑयल का ज़्यादा ऑयल का, वैसे ही आप इसको खा सकते हैं। और आप चाहें तो इसको स्टीम भी कर सकते हैं, जैसे कि हम करते हैं ना ढोकले वगैरह को, वैसे भी आप फिर इसको थोड़ा सा हल्का सा मीठा नीम और जीरे का तड़का लगा करके खा सकते हैं। तो यहाँ देखिए इनको हमने दो से तीन मिनट तक भुना है मीडियम फ्लेम पे और ये देखिए इस तरह से ये एकदम बढ़िया से करारे और अच्छा सा प्यारा सा इन पे गोल्डन कलर आ गया है और बस इतना ही भूनना है। इसके बाद हम इनको निकाल लेंगे। तो अभी मैं इतने ही फ्राई कर रही हूँ जितने की हमें एक बार में खाना है। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बहुत tasty लगते हैं और बहुत हेल्दी भी होते हैं। और यहाँ देखिए दूसरा बैच भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और बाकी के जो बचे हैं उनको मैंने डिब्बे में भर करके फ्रीज में रख दिया है। जब भी मेरा मन करेगा या भूख लगेगी तो मैं उनको फ्राई कर लूँगी। अगर मेहमान आ जाते हैं नवरात्रि में तो आप उनको भी फटाफट ये दे सकते हैं। आप इनको आलू की सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हैं, टमाटर की चटनी, मीठी चटनी, नारियल चटनी, धनिए की चटनी, पुदीने की चटनी, किसी भी तरह की चटनी के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए दूसरा बैच भी मैंने उसी तरह से अच्छे से इसको डीप फ्राई कर लिया है। इसको भी हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से हमारा स्नैक्स बनके तैयार हो गया है और ये बहुत ही tasty साबूदाने की बड़ी जो है ना बनके तैयार हो गई है। ये नाम सही है कि कुछ और रखें, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और जो हमने साबूदाना डाला था ना साबुत वाला, वो कितना बढ़िया से दिख रहा है ना, एकदम लुकिंग वाइज बहुत प्यारा लग रहा है।
हम्म। हाँ।
इसके साथ ही मैंने है ना थोड़ी सी हरी मिर्च को भी फ्राई कर लिया था। आप हरी मिर्च के साथ भी इसको एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं इसको तो आप इसको अचार के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं या फिर टोमेटो सॉस। तो देखिए बाहर से थोड़ा सा ये सख्त है, मतलब करारा है और अंदर से सॉफ्ट है, बहुत बढ़िया tasty है ये। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें और इन्जॉय करें इसको। और चलिए इसको बढ़िया से सर्व भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा ये वीडियो? वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और ऐसी ही मैंने और भी पहले रेसिपीज अपलोड कर दी, प्लीज़ एक बार जाके उनको भी चेक कर ले।